आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस loops के ऊपर और Functions के ऊपर। हम लोग चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन में, देखेंगे loops किस तरह के अलग-अलग तरह से काम करते हैं। While loops, do while loops, for loops, for in, for of, ये सारे तरह के loops हम लोग देखेंगे और इन पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, अब हम लोग चैप्टर 3 का practice सेट देखने वाले हैं। हम लोग देखने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस को जो कि चैप्टर 3 में हम लोगों को कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रेंथन करने में हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर हम जल्दी से सबसे पहले तो एक Repl बना लेते हैं नोड जेएस का इस्तेमाल करके, और मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा, अ, कौन सा वीडियो नंबर है यार, ये ट्वेल्थ है, ठीक है, ट्वेल्थ, ठीक है, नोड जेएस लिखूंगा। यहाँ पर लिखूंगा मैं twelve underscore chapter three practice set, ठीक है, और क्रिएट Repl कर दूंगा। और हम लोग पहले क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहले Repl तो बनी जाएगी अपने आप। देखो पैरेलली काम करना सीखो, एक काम को करके छोड़ो, दूसरी जगह पर आओ, तीसरी जगह पर आओ, मतलब टाइम बचाओ कुल मिला के, ये कह रहा हूँ। Write a program to print the marks of a student in an object using for loop, ठीक है। कुछ इस तरह से ऑब्जेक्ट है, ठीक है। आप लोगों को क्या करना है, प्रिंट करने मार्क्स को, ठीक है। आपको एक ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में दिखाना है मार्क्स को, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरह से करूंगा इस क्वेश्चन को। सबसे पहले तो मैं कहूँगा let OBJ is equal to, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये कि किस, कभी भी वेरिएबल के नाम दे रहे हो ना, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आप क्यों ना हो, आप मेरा नाम इस्तेमाल करो।
क्या बोला तूने?
मजाक कर रहा हूँ, मेरा नाम इस्तेमाल मत करो। आप लोग, अ, ऐसा नाम इस्तेमाल करो जिससे कि पता चले कि वो वेरिएबल क्या कर रहा है, ठीक है ना। अपना नाम इस्तेमाल करो ना मेरा नाम इस्तेमाल करो। जैसे कि मार्क्स, मार्क्स क्लियरली बता रहा है कि मार्क्स के अंदर मार्क्स हैं, ठीक है। अब हैरी के मार्क्स मान लो 90 है, ठीक है। शुभम के मार्क्स मान लो 9 है, सॉरी शुभम।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
लविश के मार्क्स मान लो 56 है, ठीक है। और मोनिका जो है पढ़ती नहीं है यार, मैं करूँ तो करूँ क्या, 4 मार्क्स
ये भगवान क्या जुल्म है।
बस, ठीक है। अब मुझे प्रिटी प्रिंट करना है इसको, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, फॉर लूप का इस्तेमाल मैं कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ for let I is equal to 0, I less than, मैं कह सकता हूँ, अम, marks object dot keys marks, और अभी ऑब्जेक्ट डॉट कीज़ के बारे में बताऊँगा क्या है, डॉट लेंथ, और डॉट लेंथ के बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। और ये चीज़ ऐसी है जो कि आपको लगेगी बड़ी अजीब, ठीक है। अब देखो object dot keys marks dot length क्या करेगा कि इसकी ऑब्जेक्ट के अंदर जो कीज़ है वो देगा और उनकी लेंथ देगा। इस केस में 4 देगा, ठीक है, यानी कि इस ऑब्जेक्ट के अंदर कितनी कीज़ है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट डॉट कीज़ मार्क्स अगर मैं प्रिंट करूंगा तो ये सारी की सारी कीज़ एक एरे के अंदर देगा। अब एरे क्या होते हैं हम आगे पढ़ेंगे, बट आपको बता दूं कलेक्शन ऑफ आइटम्स होते हैं, ठीक है। तो हैरी, शुभम, लविश, मोनिका, ये जो सेलेक्ट किया हुआ है मैंने इसके अंदर आ जाएगा। इसके बाद डॉट लेंथ करूंगा तो 4 आ जाएगा। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या, आप देखो, मैं यहाँ पर सिंपली प्रिंट करूँगा, ठीक है।
मैं कहूँगा console dot log the marks of, ठीक है, और मैं यहाँ पर प्लस करके लिखूंगा ऑब्जेक्ट डॉट कीज मार्क्स, जो कि सारी कीज देता है आई, ठीक है, कुछ इस तरह से। और ये सिंटेक्स आप लोगों को अभी बहुत ज़्यादा ऐसा लगेगा कि यार ये क्या लिख रहे हो, बट फॉर लूप से मार्क्स को प्रिंट करने का यही तरीका है, ठीक है। तो मुझे कहीं ना कहीं जंप करना पड़ेगा कॉन्सेप्ट की तरफ, बट जस्ट मैं आप लोग को बताऊंगा कि for in loop, for of loop क्या सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे दी मार्क्स ऑफ मैंने कुछ इस तरह से लिख दिया आर, और इसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर प्लस लिख दूंगा, और यहाँ पर क्या करूँगा, जो ये जो की है ऑब्जेक्ट की, इसको मैं कहाँ डाल दूंगा, मार्क्स के अंदर डाल दूंगा, ठीक है। तो ये जो भी की आएगी, तो इस तरह से क्या होगा कि प्रिंट हो जाएगा। मैं आपको रन करके दिखाता हूँ इस प्रोग्राम को। जैसे मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा, आप देखो marks of Harry are 90, Shubham are 9, Lavish are 56, Monika के 4। अब आपको यार ये काम कैसे कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट डॉट कीज क्या है। देखो ऑब्जेक्ट डॉट कीज मार्क्स हमें सारी की सारी कीज दे रही है। जैसे ऑब्जेक्ट डॉट कीज मार्क्स क्या करेगा, हमको हैरी, शुभम, लविश और मोनिका देगा, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को as a taste of array ले सकते हो, एरे का पहला स्वाद दे दिया मैंने आपको इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट डॉट कीज मार्क्स एक एरे रिटर्न करेगा। एरे के अंदर क्या होता है, कलेक्शन ऑफ आइटम्स होते हैं, हैरी, शुभम, लविश, मोनिका होगा। अगर मैं इसका इस तरह से करूंगा ज़ीरो, तो क्या मिलेगा मुझे, हैरी मिलेगा, इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट होती है। अगर मैं वन करूंगा तो शुभम मिलेगा, टू करूंगा तो लविश मिलेगा, थ्री करूंगा तो मोनिका मिलेगी, ठीक है। आई चल रहा है मेरा ज़ीरो से लेकर थ्री तक इस केस में, क्योंकि ये चीज़ चार है, ठीक है। अब आप में से कई लोगों को लगेगा कि यार ये चल क्या रहा है, ठीक है, बट अगर आपको ऐसा लग रहा है तो हम आने वाले वीडियोस में एरे करने वाले हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया तो that should be totally fine, totally normal. लेकिन जब हम एरेज को कर लेंगे तब आपको याद आएगा हमने यहाँ पर क्या किया। फिर उसके बाद ये सिंटेक्स क्या कर रहा है ये बताता हूँ। मार्क्स के अंदर मैं कोई भी की डालूंगा तो क्या होगा, मुझे मिलेगा वैल्यू, ठीक है। तो मार्क्स और ये वाला सिंटेक्स जब भी मैं यूज़ करता हूँ तो इसके अंदर मैं जो भी की डालूंगा उसके करस्पॉन्डिंग वैल्यू मुझे देखने को मिलेगी। इस केस में मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ ऑब्जेक्ट डॉट कीज मार्क्स, यानी कि सारी कीज़ कौन सी नंबर की चाहिए मुझे, ज़ीरो वन टू थ्री, जो भी फॉर लूप की आइटरेशन चल रही है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से सिंटेक्स प्रिंट कर देता है। तो ये था हमारा प्रॉब्लम नंबर वन, ठीक है, प्रॉब्लम नंबर वन। और कोई तरीका मेरे पास नहीं था प्रिंट करने का using for loops, using plain for loops. अब देखो फॉर इन लूप से कैसे काम चलेगा। अब मान लो मैं फॉर इन लूप यूज़ करता हूँ, अगर मैं फॉर इन लूप यूज़ करता हूँ तो मैं कुछ इस तरह का काम कर सकता हूँ। मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ जस्ट थोड़ी कन्वीनियंस के लिए। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा लेट आई इन मार्क्स, ठीक है। और एक बार के लिए बस मैं console dot log I print करके आप लोग को दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। तो जब भी मैं ऐसा करूँगा, आप देखो यहाँ पर क्या होगा, ऊपर वाला तो प्रिंट होगा ही होगा, बट आप देखो ये सारी कीज़ प्रिंट हो गई, मुझे कीज़ मिल गई, वैल्यू तो मिल ही जाएगी। तो आप देखो फॉर इन लूप कितनी बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। पहले JavaScript में इतना बड़ा कोड लिखना पड़ता था, ठीक है, और अब आप लोग कुछ ऐसा कर सकते हो, मार्क्स ऑफ आप यहाँ पे लिख सकते हो आई आर मार्क्स आई, ठीक है। और यार मैं तो कहूँगा कि आई ना लिख के हम इसको की, की कहें, इसको हम की कहें, ठीक है। आई हम पहले यूज़ कर रहे थे, इसको थोड़ा की कहेंगे। तो वेरिएबल के नाम मैंने कहा था ना आपको कि हमेशा मेरा नाम यूज़ करो, सॉरी हमेशा वेरिएबल का नाम आप लोग ऐसा यूज़ करो जो कि उसके बारे में बताता हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो the marks of key are marks की, तो ये चीज़ बिल्कुल यही प्रिंट करेगी जो ऊपर प्रिंट किया गया है। तो मैं ज़रा अगर इसको यहाँ पर कमेंट आउट भी कर दूँ ना कुछ इस तरह से, मान लो मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ और इसको रन करता हूँ, तो आप देखो यहाँ पर जो चीज़ पहले प्रिंट हो रही थी वही चीज़ प्रिंट हो रही है अभी, देख रहे हो आप लोग। अब हम लोग आएंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और ये कह रहा है write a program to print try again until the user enters the correct number, ठीक है। मान लो एक करेक्ट नंबर है, ठीक है, मैं ज़रा इसको भी कमेंट आउट कर देता हूँ और ये इसको हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। मान लो एक करेक्ट नंबर है, ठीक है, करेक्ट नंबर है मान लो, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहले प्रॉब्लम नंबर थ्री, और मान लो मेरा लेट सी एन यानी कि correct number is equal to है फोर, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यूज़र से कह रहा हूँ कि भाई एक, एक करेक्ट नंबर एंटर करो, ठीक है, एंटर अ नंबर, ठीक है। और मैं यहाँ पर लेट आई कर देता हूँ और मैं यूज़र से कह रहा हूँ एंटर अ नंबर, ठीक है। तो मैं कह रहा हूँ प्रॉम्प्ट एंटर अ नंबर, तो जो आई है वो हो जाएगा प्रॉम्प्ट एंटर अ नंबर। और जब तक I is not equal to correct number हम यूज़र से नंबर एंटर करवाते रहेंगे, समझ रहे हो आप लोग, हम यूज़र से नंबर एंटर करवाते रहेंगे। देखते हैं कैसा काम करता है। तो यहाँ पर मान लो मैंने थ्री प्रिंट किया, सिक्स प्रिंट किया, सेवन किया, फोर किया, तो हाँ ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग कर दूंगा you have entered a correct number. अब ये प्रोग्राम कैसे काम कर रहा है, देखो मान लो मेरा करेक्ट नंबर फोर्टी थ्री है, ठीक है। मैंने ये प्रोग्राम चलाया, ये प्रोग्राम चलाने के बाद मैं कुछ भी यहाँ पर प्रिंट करता रहूँ, ये प्रोग्राम चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैं फोर्टी थ्री लिखूंगा यहाँ पर, ये बोलेगा you have entered a correct number, ठीक है, और प्रोग्राम एग्जिट कर जाएगा। तो ये कैसे काम कर रहा है, ये देखो, सबसे पहले करेक्ट नंबर मेरा फोर्टी थ्री मैंने बना लिया। अब क्या हो रहा है कि मैंने एक आई नाम का वेरिएबल बनाया और मैंने कहा जब तक आई करेक्ट नंबर के बराबर नहीं होता है तब तक आप I as an input user से लेते रहो, और ये चीज़ चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। While I is not equal to correct number चलती रहेगी। जैसे ही वाई आई जो है करेक्ट नंबर के बराबर हो जाएगा, वैसे ही ये प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा और दोबारा आपसे नहीं पूछेगा प्रॉम्प्ट के लिए। तो ये प्रोग्राम तब तक चलेगा जब तक आप करेक्ट नंबर एंटर नहीं कर देते, और यही काम हम लोग को करना था, ठीक है। और यहाँ पर हमें ट्राई अगेन भी प्रिंट कराना था, ट्राई अगेन, ठीक है। और क्वेश्चन में लिखा है भाई कि ट्राई अगेन प्रिंट करवाओ जब तक, जब तक यूज़र करेक्ट नंबर एंटर ना कर दे, ठीक है। तो देखो 43 मैंने जैसे ही लिखा, उप्स 43 मैंने जैसे ही लिखा, उसके बाद भी ये ट्राई अगेन क्यों बोल रहा है, you have you entered a correct number. मैंने 43 जैसे ही लिखा यहाँ पर, एक्चुअली क्या है ना कि आ, मैं कुछ इस तरह से करूँगा, ठीक है, और मैं इसको रन करूँगा 4 5 6, अब जैसे 43 प्रिंट करा you have entered a correct number, तो कुछ इस तरह से आ गया, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को एक क्वेश्चन समझ में आ गया किस तरह से हमने किया, ठीक है। चौथा क्वेश्चन Functions के ऊपर है और ये कह रहा है कि आपको एक फंक्शन बनाना है 5 नंबर्स का मीन निकालने के लिए, ठीक है। तो इसको भी सॉल्व करते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 3 था। हम प्रॉब्लम नंबर 4 पे बढ़ेंगे और प्रॉब्लम नंबर 4 में क्या है कि हमें निकालना है मीन, ठीक है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं, मैं एरो फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है। और आपको मैंने बताया था मैं हमेशा एरो फंक्शन को ही प्रेफर करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कुछ इस तरह से एरो फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है। कि 4 नंबर्स लेगा, ए, बी, सी और डी, ठीक है। और मैं बहुत ही शॉर्टकट में यहाँ पर रिटर्न करा दूंगा A plus B plus C plus D divided by four, ठीक है। अब अगर मैं कहता हूँ console dot log mean of four five six seven और रन करता हूँ, एक्चुअली ये वाला प्रोग्राम चल रहा है तो मैं 43 लिखकर इसको ज़रा क्विट करता हूँ पहले। देखो 5.5 इसने मुझे मीन दे दिया, ठीक है। क्या ये करेक्ट है? क्या करेक्ट है ये? uh, क्या नंबर्स थे मेरे? मेरे नंबर्स थे I guess four five six seven. देखता हूँ, four plus five plus six plus seven. Actually दिख ही रहा है कि मीन 5.5 है, क्योंकि इन चारों नंबर के बीच में जो नंबर लाई करता है वो 5.5 ही है, बट स्टिल 22 बाय 4 करूंगा और 5.5 जो कि करेक्ट है, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आए Practice Set और आप लोग कर पाए इन क्वेश्चंस को सॉल्व। आने वाले चैप्टर्स में हम और कॉन्सेप्ट्स देखेंगे और अच्छी तरह से और समझेंगे इन सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स को। ऑल्सो हम लोगों ने 1 लाख व्यूज़ कंप्लीट कर लिए हैं Playlist पर। मुझे नहीं पता एग्जैक्टली क्या 1 लाख लोगों ने देखा या अपडेट ही इस तरह से होता है। मुझे कमेंट्स में अपने थॉट ज़रूर बताना। ऐसा हो नहीं सकता वैसे कि एग्जैक्टली 1 लाख लोगों ने देखा हो इसको, 1 लाख एक, एक लाख दो ऐसे मतलब देखा होगा ना, 1 लाख थोड़ा सा लग जाएगा सीधे। अगर आपने अभी तक बुकमार्क नहीं करी है इस Playlist को तो बुकमार्क करें इस Playlist को अभी के अभी, और इसको सेव भी कर लें यहाँ क्लिक करके। अभी के लिए इस वीडियो में इतना है guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.